LibreOffice Base पर spoken tutorial में आपका इस्तगवाल है. इस tutorial में हम सीखेंगे कि डेटाबेस की देखभाल कैसे करें, डेटाबेस की साख्त किस तरह तब्दील करें, डेटाबेस को किस तरह जम करें और बैक अप्स कैसे लें, डेटाबेस की देखभाल, बेस डेटाबेस के पूरे दोर में हमें डेटा को अपडेटिड यानि ताजा, काबिले एतमाद और महफूज रखने के लिए कुछ कदम उठाने होंगे. ये डेटा यानि एदादो शुमार के धांचे में तब्दीली और फॉर्म को अपडेट करने समेथ डेटा को करंट यानि नया रखने के लिए जरूरी है. लाइब्ररी डेटाबेस मिसाल पर गौर करें, जिसे हमने अपने गुजिस्ता टिटोरियल में बनाया था. इस डेटाबेस में शुरू में किताबों, अरकान और जारी की गई हुई किताबों पर टेबल्स थे. और हमने इस डेटाबेस की साख्त पर मबनी अपनी फॉर्म मिसाल, क्वैरीज और रिपोर्टें बनाई थी. बाद में लाइबररी को दीगर मीडिया जैसे डीवीडीज और सीडीज के लिए तयार किया गया. लहाज़ा हमने साख्त को नया रखने के लिए लाइबरी डेटाबेस में तर्मीम की. इसके लिए हमने मीडिया नामी एक और टेबल शामिल किया. और हमने इस नए मीडिया टेबल में DVD और CD मालूमात जमा की इस तरह से हमारा डेटाबेस ज्यादा मुफीद और ताजातरीन बन गया क्योंकि जब जुरूरत पड़ी हमने तबदीलियां की टेबल तबदीलियों के साथ हमें इस्तमाल के लिए आसान बनाने के लिए फॉर्म में भी तबदीली करने की जुरूरत होगी क्या नए टेबल्स धांचे को एड़जस्ट करने के लिए हम नए फॉर्म बना सकते हैं मिसाल के तोर पर अगर हमारे पास किताबों का डेटा रिकॉर्ड करने के लिए एक फॉर्म है तो हम इसमें डिवीडीज और सीडीज के डेटा को भी दरज करने के लिए तर्मीम कर सकते हैं यहां हम मीडिया के अकसाम को मुन्तखब करने के लिए आप्शन के बटन शामिल कर सकते हैं जो हैं बुक्स या डिवीडीज या सीडीज या हम सिर्फ DVD या CD मीडिया के डेटा के इंदराज को कबूल करने के लिए बिलकुल नया फॉर्म शामिल कर सकते हैं इसी तरह से हमें Queries तबदील करने या नई Queries और रिपोर्टें शामिल करने की जरूरत होगी जो बदले हुए डेटा स्ट्रक्चर पर मबनी हैं और कभी कभी हमें मौझूदा टेबल की साखत को तबदील करने की जरूरत होगी मिसाल के तोर पर Members Table पर गोर करें जो Library के तमाम अराकीन की फैरिस्त बना रहा है ये अब सिर्फ इनके नाम और Phone Numbers को जमा कर रहा है अब अगर हमें इनका पता और शहर की मालूमात भी जमा करनी हैं तो हमें Members Table साखत को तबदील करना होगा इसके लिए हम SQL Syntax इस्तमाल कर सकते हैं जैसे कि Alter Table Members Add Address Text Add City Text Alter Table Statement Table की साखत को बदलता है और दो नए कॉलम्स जोडता है Address और City जो Text Data रखेंगे Table की साखत को बनाने और तबदील करने पर मजीद मालूमात के लिए hsqldb.org वेब साइट पर जाएं सिक्रीन पर जाहिर URL एड्रस का इस्तमाल करें आगे देखते हैं कि हम Database को इस्तमाल के लिए काबले एतमाद किस तरह बना सकते हैं कभी कभी Base को थोड़े से Records को रखने के लिए ज्यादा Memory की जरूरत होती है ऐसा इसलिए क्योंकि Base पेशनगोई करता है कि Data Base को एक खास मिगदार में Memory की जरूरत पर सकती है और Data जिसे हमने Tables में देखा वो बिलकुल इसी तरतीब में जमा नहीं होते हैं क्योंकि हम मुख्तलिफ अवकाद पर Tables में Data जोड़ते हैं इनका असली मजमुवा मख्सूस तरतीब में नहीं होता हम Table Data के लिए फैरिस्तें इस्तमाल कर सकते हैं जैसे के हमने किताबों की Library के लिए Table इस्तमाल की थी Table सिर्फ किताबों को दरज नहीं करता बलके इनका असली मुकाम भी जमा करता है इस तरह से हम मौसर तरीके से Data को Locate या तलाश करने के लिए Table फैरिस्तें बना सकते हैं लेकिन List यानी फैरिस्तें भी बहुत सारी Memory लेंगी और कभी-कभी Table Data को Delete करना Data को मुकमल तोर पर निकाल बाहर नहीं करता वो सिर्फ Table की फैरिस्त से अलग हो जाते हैं लेकिन इस वक्त तक जगा घेरते हैं जब तक इस जगा के लिए नया Data दाखिल न करें इसलिए Data Base का Size भड़ता जाता है जबकि हो सकता है कि हकी की जमा डेटा बहुत बड़ा नहो Base Reorganizing यानी फिर से तरतीब देने के लिए Defragmenting नामी एक बहुत ही अच्छा तरीका फराहम करता है इसके लिए हम Data Base खोलेंगे जिसे Defragment करने की ज़रूरत है पहले Libre Office Base Window के अंदर पहुँच कर हम Tools menu पर क्लिक करेंगे और फिर SQL Sub Menu पर क्लिक करेंगे और SQL Window में मंदर जजैल कमांड टाइप करें चेक पॉइंट Defrag ये SQL Command Base डेटा बेस फाइल से नापसंदीदा मालूमात को हटाता है ये पहले डेटा बेस को बंद करेगा, डेटा को फिर से तरतीब देगा और डेटा बेस को दुबारा खोलेगा अब हम SQL Window में एक और कमांड का इस्तमाल कर सकते हैं Shutdown, Compact इसमें एक फर्क है कि ये कमांड डेटा बेस को दुबारा नहीं खोलेगा Defragment पर मजीद मालूमात के लिए HSQLDB.org के Chapter 11 पर जाएं आखिर में Backups के बारे में बात करते हैं जो डेटा को महफूज रखने में मदद करता है हम अपना डेटा बेस इनकी वज़ा से खो सकते हैं कम्प्यूटर अचानक खराब होने से, हार्ड डिस्टिक ड्राइव तूटने से या वाइरल खराबी से Libre Office में अच्छा Recovery Wizard है जो Data Loss यानी डेटा के खोने को कम करता है लेकिन अच्छा है कि आप डेटा बेस का वकफे वकफे पर बैकप्स रखें और बैकप लेना बहुत ही आसान है हमें सिर्फ डेटा बेस फाइल को कॉपी करने की जरूरत होगी और इसे किसी दूसरे महफूज जरिये में जमा कर लें जैसे कि बैरूनी हार्डिस्क या सीडीज या डीवीडीज या फ्लैश ड्राइवज लाइबररी डेटा बेस का बैकप लेने के लिए मालूम करें कि लाइबररी.odb फाइल कहां सेव है और फिर फाइल दूसरी हार्ड डिसिक ड्राइव या फ्लैश ड्राइव में कॉपी और पेस्ट करें अब ये कॉपी और पेस्ट काम पूरे डेटाबेस के बैक अप का तहफुज करता है इसके तमाम एदद और शुमार के ड्हांचे, डेटा, फॉर्म, क्वैरीज और रिपोर्ट के साथ हमें कितनी बार बैक अप्स लेने की जुरूरत है ये इन्हिसार करता है कि कितनी बार डेटाबेस, डेटा या अपनी साख्ट के एटवार से बदलता है मतलब कितनी बार हम डेटा जोड़ते हैं, बदलते हैं या मिटाते हैं और कितनी बार हम टेबल, धाचे, फॉर्म, क्वैरीज या रिपोर्टें बदलते हैं लहाज़ा डेटा बेस के इस्तिमाल की तैदाद की बुनियाद पर हम रोजाना या हफ्तावार बैकप्स शडूल कर सकते हैं यहां एक मश्क है एड्रेस और सिटी दो नए कॉलम्स को शामिल करने के लिए मेंबर्स टेबल में तर्मीन करें दोनु कॉलम्स का डेटा टाइप टेक्स्ट रहने दें साथी डेटा एंट्री मोड में मेंबर्स टेबल को खोलें और कुछ नमूने के तौर पर एड्रेस और सिटी डेटा शामिल करें अब लाइब्ररी डेटा बेस को डिफ्रेग्मेंट करें आखिर में लाइब्ररी डेटा बेस का बैक अप लें इसे फ्लैश ड्राइव या दूसरी हार्ड डिस्क ड्राइव में स्टोर करें अगर दस्तियाब है इसी के साथ हम लिब्रे आफिस बेस में डेटा बेस की देखभाल के इस टिटोरियल के इक्तिताम की तरफ आ गये हैं मुख्तसर में हमने सीखा कि किस तरह डेटा बेस की देखभाल करें डेटा बेस की साख्त तबदील करें डेटा बेस डिफ्रेग्मेंट करें और बैक अप्स लें सुपोकन टिटोरियल प्रजेक्ट टॉक्ट एट टीचर प्रजेक्ट का हिस्सा है जिसे हुकुमत हिंद के MHRD वजारत के कौमी खौंदगी मिशन ने ICT के जरिये हिमायत की है इस प्रजेक्ट की मावनत सुपोकन टिटोरियल.org ने की है इस पर मजीद मालूमात दर्जेल लिंक पर दस्तियाब है इस सिक्रिप्ट का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है हमारे साथ शरीक होने के लिए बहुत शुक्रिया